तो अब आज से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं design of RCC ठीक है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे syllabus की इस subject में क्या-क्या पढ़ना है ठीक है तो syllabus की बात करेंगे design of RCC subject में RCC के अभिकलपन RCC के अभिकलपन ठीक है तो इसमें जो हमें पढ़ना है WSM और LSM दोनों ही method दिया गया है आपके syllabus में तो पहला chapter है आपका introduction तो सबसे पहला chapter जो हम लोग पढ़ेंगे introduction अभी मैं क्यों चेप्टर के नाम लिख दे रहा हूं उसे क्यों इंग्लिस में लिखूंगा बाकि जब पढ़ाऊंगा तो bilingual में हिंदी और इंग्लिस दोनों में पहला chapter है आपका introduction इस introduction में हम लोग क्या पढ़ेंगे RCC क्या होता है RCC कैसे बनाते हैं कौन-कौन सी material से बनाई जाती है क्या उनके प्रॉपर्टीज है क्या RCC के ड्वांटेज है क्या डिसद्वांटेज है वो सारी चीज हम यहां पर discuss करेंगे जब हम chapter स्टार्ट करेंगे उसी समय में आपको उस topic में उस chapter में जितनी भी topic cover करने वाले रहेंगे उसको उसी समय डिसकस कर लेंगे ठीक है अभी केवल बस इतना देखना है कौन-कौन से chapter आपके syllabus में दिया गया और कौन-कौन सम पढ़ने वाले तो पहला chapter है आपका introduction कि इंट्रोड़क्शन के बाद second chapter जो होगा वह इंट्रोड़क्शन आफ मेथड आफ आर्ची सी डिजाइन कि इंट्रोड़क्शन आफ मेथड आफ आर्ची सी डिजाइन ठीक है उसके बाद थर्ड चेप्टर की बात करें मैं तो सीर एंड्ड डालॉपमेंट लेंथ बाई ड़ल tulee सम Z चीर था कि डे ड व्लब्मेंट कि अ लेंथ हैं बाई ड़लस एसे म यह ड़ल एसे जो है न में वर्किंग से मेथट से है WSM के जितने भी कॉंसेप्ट है वो पूरा हम लोग इस तीसरे चैप्टर में पढ़ेंगे ठीक है WSM में और भी जैसे सिंगली बीम हो गया डबली बीम हो गया इनके जो प्राब्लम नुमेरिकल हैं फॉर्मूले हैं वो सब कुछ हम लोग इसी चैप्टर में कवर करेंगे और सियर एंड डिवलाप्मेंट लेंद की भी बात करेंगे लेकिन जो भी हम डिसकस करेंगे इस चैप्टर के अंतरगत वो और WSM मेथड की बात करेंगे ठीक है जब मैं स्टार्ट करूंगा तो सबसे पहले सेकेंड चैप्टर में ही आपको बता देंगे कि कौन-कौन से मेथड यहाँ पर डिजाइन के लिए यूज किये जाते हैं LSM, WSM दोनों के बारे मैं पहली बता दूँगा तो आपको आगे मैं जितने भी चैप्टर बताऊंगा उसमें यह बताऊंगा कि कौन से चैप्टर WSM से हमें पढ़ने कौन से LSM से वैसे WSM से जादा दिया नहीं गया है आपके स्लेबस में कि वो तीसरा चैप्टर ही बस आपको यहाँ पर WSM करना है उसके आगे जितने भी आपको चैप्टर मिलेंगे वो सभी LSM से मिलेंगे यहनि लीमिट स्टेट मेथड से WSM का मतलब क्या होता है वर्किंग स्ट्रेस मेथड से तो जैसे आगे पढ़ेंगे आपको सोन में आ जाएगा चौथा चैप्टर है आपका कॉंसेप्ट आफ लीमिट स्टेट मेथड यहां से आपका स्टार्ट हो जाता है LSM यानि लीमिट स्टेट मेथड तो LSM के क्या कॉ डिजाइन आप सिंगली रेनफोर्स्ट बीम इसे LSM से हम लोग यहां पर डिजाइन भी करेंगे और इसके नुमेरिकल भी सॉल्व करेंगे उसके बाद अगले चैप्टर में डबली रेनफोर्स्ट बीम इसे भी LSM से परहेंगे ठीक है उसके बाद 7 चैप्टर की बात करेंगर हम तो यहां पर हम टी बीम और L बीम के पूरा कॉंसेप्ट क्लियर करेंगे यहां पर टी बीम और L बीम इसका डिजाइन आपके स्लेबर से में नहीं दिया गया है बट इसके जो थियूरी कॉंसेप्ट है वो हम लोग यहां पर परहेंगे ठीक है उसके बाद स्लेब आ जाता है आपका यहनि कि वन वे स्लेब और इसे जो है LSM मेथड से ही पढ़ना है अगला चेप्टर में टूवे स्लेब यह भी LSM से है उसके बाद नेक्स्ट एक्जियली लोडेड ओफ कॉलम और लास्ट में इसे भी LSM से लास्ट में प्री स्ट्रेश्ड कंक्रीट तो यह था आपका स्लेबस कि कौन-कौन से चेप्टर हमें इस RCC डिजाइन में पढ़ना है यह 11 चेप्टर है इस 11 चेप्टर को हमें अच्छे से पढ़ना है इसके थियोरी को भी इसके कॉंसेप्ट को भी डिजाइन को भी और इनके नुमेरिकल को भी पूरा अच्छी तरह से मैं आपको सॉल्व कराऊंगा तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस YouTube चैनल के माध्यम से आपको free of cost complete वीडियो आपको इस चैनल से मिलेगा ठीक है जिसका आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा आज से मैं स्टार्ट कर दिया हूँ आपके सब्जेक्ट और यह RCC सब्जेक्ट डेली वेसिस पे आपको regular लेक्चर मिलता रहेगा तो अगर आप लोगों ने YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए जिससे कोई भी वीडियो अप्लोड करूँगा उसका notification आपके पास आता रहेगा लाइब वीडियो में बहुत कम लेता हूँ सारे वीडियो आपके recording अप्लोडिंग वाले होंगे और यदि उसमें कोई doubt होता है तो आप जो है comment में लिखेंगे उसका reply आपको मिलेगा तो कि इसमें यह benefit है आपको कि जदा time waste नहीं होता है लाइब में बहुत जदा time waste होता है ठीक है तो मैं कोसिस करूँगा कि आपको कोई भी problem कहीं पर आएगा नहीं ठीक है topic वाइज हम मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता रहूंगा ठीक है चलिए फिर मैं मिलता हूं next वीडियो में और पहले chapter से यानि introduction से